मुजफ्फरपुर बालिका गृहकांड में नया मोड़ सामने आया है। बालिका गृह को खाली कराने के बाद नगर निगम ने बुलडोजर चला दिया है। आपको बता दें कि बालिका गृह के भवन को खाली कराकर जब्ती सूचना तैयार होने के बाद नगर निगम की ओर से पाँच सदस्यीय टीम गठित कर भवन को तोड़ दिया गया है। वहीं बालिका गृह के भवन को ध्वस्त करने के दौरान पुलिस की चौकस व्यवस्था भी रही। चप्पे-चप्पे पर पुलिस बल को तैनात किया गया। इस दौरान नगर आयुक्त संजय दुबे ने बताया कि इस भवन को ध्वस्त करने के लिए निगम की ओर से मामले के मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर की मां को एक माह की मोहलत दी गई थी और मोहलत खत्म होते ही नगर निगम द्वारा अपनी कार्रवाई शुरू कर दी गई।
अभी जैसे हमारे सीनियर एसपी साहब का आदेश हुआ था कि जो नगर निगम की कार्रवाई करनी है वो करेंगे अपना, विधि व्यवस्था की कोई समस्या उत्पन्न न हो जाए। मैं आके अभी स्थल को निरीक्षण किया हूँ और काफ़ी पीसफुल है यहाँ पे। आ, आ, बाकी सारी तैयारी पूरी की जा चुकी है। हमारा फोर्स आ रहा है, फोर्स एहतियातन तौर पे यहाँ पे रहेगा ताकि इनके काम में कोई डिस्टर्बेंस ना हो।
तो आपको बता दिया ना कि ये जो खाली जितना हुआ है अभी उसको हम लोग तोड़ दें, क्योंकि ये नियमानुकूल नहीं बना हुआ।
आपको बता दें कि नगर पालिका अधिनियम के विरुद्ध सेवा संकल्प व विकास समिति संस्था द्वारा संचालित बालिका गृह के भवन का निर्माण कराया गया था। नगर निगम ने स्वीकृति, नक्शा व मानकों के विपरीत इसका निर्माण कार्य हुआ था। इसे देखते हुए नगर आयुक्त ने भवन को तोड़ने का आदेश दिया था, जिसके बाद पुलिस की निगरानी में कार्रवाई की गई है। Punjab Kesari Tv के लिए मुजफ्फरपुर से संतोष तिवारी की रिपोर्ट।